जो फोर्स की ट्रैवलर गाड़ी है इसमें हमने पूरा क्लच का कोई यूज़ नहीं है, गाड़ी खाली ब्रेक एंड एक्सीलरेटर के सीक्वेंस में चलेगी। आप लोगों के लिए मैं स्पेशली हिल रोड पे इस वीडियो को शूट आउट कर रहा हूँ। देख पाएंगे ये फोर्स की पूरी कंप्लीट सेगमेंट की गाड़ी है जो कि एक वैनिटी वैन के रूप में है। I M T mode से चला रहे हो, फ़र्क क्या लग रहा है आपको इसमें, स्पेशली इस हिल एरिया में?
ड्राइव का एक्सपीरियंस बदल गया मेरा तो पूरा एकदम मजा आ गया।
पूरा बदल गया, मज़ा। वीडियो पे बने रहिए। देख पा रहे हैं हम नैनीताल से अभी बत्तीस किलोमीटर की दूरी पे हैं, यहाँ ऊपर में बोर्ड पे, और हम पूरे इस रोड पे इसको ड्राइव करके टेस्ट आउट करने वाले हैं। फिर आपको इसका रिव्यू देते हैं कि ये किस हिसाब से वर्कआउट करती है। देखिए हमारा ब्रेक दबाने से क्लच का पेडल कभी पूरा प्रेस नहीं होता है। ये चीज़ इसलिए एफिशिएंट या बोल सकते हैं वर्कफुल है, जो कि अगर क्लच पेडल हमारा पूरा बार बार प्रेस नहीं होगा तो हम ज़्यादा क्लच की एफिशिएंट लाइफ बढ़ा सकते हैं। पर स्टिक मैंने दे के रखी है, जहाँ स्टिक मैं टच करूँगा तो क्लच ही हमारा पूरा ये फुल्ली प्रेस होगा। देखिए ये तो टेन ट्वेंटी ये जो स्पीड में जैसा उठेगा उस उसके हिसाब से उसके बिहाफ में हमारे ये कंट्रोलर हमारा ये कंट्रोलर का बॉक्स जो है ये क्लच के पेडल को सिग्नल देगा और क्लच के पेडल उसी के हिसाब से वर्क करेगा। जो फोर्स की ट्रैवलर गाड़ी है इसमें हमने automatic clutch pedal control system का फिटमेंट कर दिया है। और जैसा कि आप देख पाएंगे ये फोर्स की पूरी कंप्लीट सेगमेंट की गाड़ी है जो कि एक वैनिटी वैन के रूप में है, जहां पर हमने ये कम्प्लीटली अपना automatic clutch pedal control system की फिटमेंट हमने पूरी इसमें कर दी है। और देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारा मोटर का बॉक्स जो हमने यहाँ पर सेट आउट करके रखे हुए हैं, और यहाँ हमारे पास क्लच पेडल और ब्रेक एक्सेलरेटर के एफिशिएंट ड्राइव पे ये गाड़ी खाली वर्क करेगी। मतलब automatic clutch pedal control system, यहाँ पर क्लच का कोई यूज़ नहीं है, गाड़ी खाली ब्रेक एंड एक्सेलरेटर के सीक्वेंस में चलेगी। जैसा कि मैं यहाँ पर अपने कंट्रोलर बॉक्स की बात करूँ जो हमने यहाँ पर प्लेस आउट करके रखा है, तो इस कंट्रोलर के पूरे मोड्स की सेटिंग हमने इसमें करके रख चुकी है। जैसा कि आप देख पाएंगे यहाँ पर हमारी स्पीड के सेटिंग्स है, थ्रोटल पोजीशन सेंसर की सेटिंग्स है और full clutch, half clutch, clutch की तीन वेरिएबल उठने की स्पीड की सेटिंग, ये सारी सेटिंग हमने इसमें कर दी है। इसके थ्रू अभी हमारी गाड़ी इंटेलिजेंट मैनुअल ट्रांसमिशन के हिसाब से ड्राइव करेगी। और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि हमारा ये जो कंट्रोलर डिवाइस है, ये व्हीकल स्पीड सेंसर, ये जो मेन सेंसर की स्पीड है, इसके द्वारा ये सारे सेंसर्स इसके बिहाफ में वर्क करते हैं। मतलब वी एस एस सेंसर का मतलब होता है ये जो व्हीकल का मीटर के कांटे रहते हैं, ये जीरो टेन ट्वेंटी, ये जो स्पीड में जैसा उठेगा उस उसके हिसाब से उसके बिहाफ में हमारे ये कंट्रोलर हमारा ये कंट्रोलर का बॉक्स जो है ये क्लच के पेडल को सिग्नल देगा और क्लच के पेडल उसी के हिसाब से वर्क करेगा। मतलब इसके डिसएंगेजिंग का होने का स्पीड, प्रेसिंग होने का स्पीड, खाली पूरी ये वी एस एस सेंसर जो कि स्पीड के सेंसर के हिसाब से वर्क करेगी। देख पा रहे हैं हमारा ये automatic clutch pedal control system, ये फोर्स की ट्रैवलर गाड़ी भी हमने पूरा फिटमेंट कर दिया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमारा ये क्लच अभी फुल्ली ऑटोमेटिक हो चुका है। अभी खाली एक्सीलरेटर एंड ब्रेक के सेगमेंट में गाड़ी पूरी रन करेगी। तो इसके बाद चालू करके देखते हैं। जैसे कि एक बार अपन इसको ऑन किए, जहाँ ऑन करते हैं ऑन ऑफ का स्विच तो मैंने यहाँ अटैच करके रखा है।
ये मैंने इग्निशन की ऑन किया और ये हमारा बैटरी पॉइंट तक चालू हो गया सब चीज़, मीटर में लाइट आ गई और हम I M T intelligent manual transmission और या automatic clutch pedal control system चालू हो चुका है। अभी जैसे ये सेंसर में हमने एक स्ट्रिप इस साइड मैंने कोने पे टच करके रखी है, यहाँ पर स्ट्रिप मैंने दे के रखी है, जहाँ ये स्ट्रिप मैं टच करूँगा तो क्लच ही हमारा पूरा ये फुल्ली प्रेस होगा। देखिए ये ये क्लच की एफिशिएंसी पूरी प्रेस होगी। और जहाँ मैं एक्सीलरेटर दूंगा, देखिए एक्सीलरेटर देने से धीरे धीरे ऊपर आ रहा है और ये ब्रेक दबाने से ये एंगेज हो जाता है। अब जहाँ ये एंगेज हुआ और हम जहाँ सेंसर को टच करेंगे तो देखिए ये ये क्लच हमारा पूरा दबेगा और जहाँ ब्रेक छोड़ा तो ये ये मूवमेंट हमारी जो रहती है क्लच के पूरे दबने की, ये वाली मूवमेंट रह जाती है। ये देखिए हमारा ब्रेक दबाने से क्लच का पेडल कभी पूरा प्रेस नहीं होता है। ये चीज़ इसलिए एफिशिएंट या बोल सकते हैं वर्कफुल है, जो कि अगर क्लच पेडल हमारा पूरा बार बार प्रेस नहीं होगा तो हम ज़्यादा क्लच की एफिशिएंट लाइफ बढ़ा सकते हैं। तो ये उसके हिसाब से हमने इसको प्रोग्रामिंग करके रखा हुआ है। तो ये फोर्स की ट्रैवलर गाड़ी में जहाँ पर कंप्लीट फिटमेंट अभी हमारी ये हुई है नैनीताल में, जो कि उत्तराखंड में आता है। इस जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये हमारा फोर्स की जो कि ट्रैवलर गाड़ी है, जहाँ पर हमने कंप्लीट अपना automatic clutch pedal control system का फिटमेंट कर दिया है। ये एक वैनिटी वैन टाइप से यहाँ पर पीछे में मॉडिफिकेशन सोच के रखे हैं। यहाँ पर अभी ये गाड़ी पूरी पूरी I M T intelligent manual transmission में ट्रांसफॉर्म हो चुकी है और ये खाली ब्रेक एंड एक्सीलरेटर के वेरिएबल में ही वर्क कर रही है, इसमें क्लच का कोई इस्तेमाल नहीं है, क्लच अपना ऑटोमेटिकली फंक्शन कर रहा है। तो ये खाली ब्रेक एंड एक्सीलरेटर से अपने हिसाब से चल रही है। यहाँ पर आपको मैं एक बार दिखा भी देता हूँ कि हमारा यहाँ पर नो नीड ऑफ क्लच, हम गाड़ी खाली ब्रेक एंड एक्सीलरेटर के वेरिएबल पर ही ड्राइव कर रहे हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो। वीडियो पे बने रहिए। देख पा रहे हैं हम नैनीताल से अभी बत्तीस किलोमीटर की दूरी पे हैं, यहाँ ऊपर में बोर्ड पे, और हम पूरे इस रोड पे इसको ड्राइव करके टेस्ट आउट करने वाले हैं। फिर आपको इसका रिव्यू देते हैं कि ये किस हिसाब से वर्कआउट करती है इस फोर्स की ट्रैवलर गाड़ी पे। वीडियो पे बने रहिए। देखिएगा इस आप लोगों के लिए मैं स्पेशली हिल रोड पे इस वीडियो को शूट आउट कर रहा हूँ, जहाँ पर ये हमारा I M T manual transmission से ये गाड़ी पूरी I M T transmission में कन्वर्ट हो चुकी है। सेंसर की स्ट्रिप मैंने इस टाइप आगे में लगा के रखी है, इसके थ्रू अपना क्लच पेडल का ऑपरेशन हम यहाँ से कर सकते हैं, प्रेसिंग करना या डिसएंगेजिंग करना, बाकी सारी चीज़ हमारी ऑटोमेटिकली फंक्शन में वर्क करती है। स्मूथ वे पे ये गाड़ी ड्राइव हो पा रही है इस हिल एरिया पे भी। तो यहाँ पर मिस्टर कुंदन जी से हम, जो इस गाड़ी के ओनर है, जिनकी गाड़ी हमने यहाँ फिटमेंट करी है, फोर्स की ट्रैवलर गाड़ी, इन्होंने बड़े शौक से अपनी गाड़ी को एक वैनिटी वैन के रूप में भी बना के रखा हुआ है। तो सर आपको इसका क्या एक्सपीरियंस रह रहा है ऑटोमेटिक क्लच पेडल का, आप ड्राइव कर रहे हैं, इस मज़ा आ गया?
बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन, मज़ा आ गया।
तो आपको इसी में कैसा एक्सपीरियंस रहा, जैसे नॉर्मल पैड से ड्राइव कर रहे थे या भी आप I am T mode से चला रहे हो, फ़र्क क्या लग रहा है आपको इसमें, स्पेशली इस हिल एरिया में?
ड्राइव का एक्सपीरियंस बदल गया मेरा तो पूरा एकदम मज़ा आ गया।
पूरा बदल गया, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया।
क्योंकि इसके मेरे को सबसे मेन इश्यू था कि मेरा ये जो फोर्स का जो क्लच होता है ये बहुत हार्ड है, ठीक है।
हाँ जी, इसका क्लच हार्ड रहता है स्पोर्ट्स गाड़ी पे।
जैसे हिल्स मुझे कवर करना होता है तो काफ़ी मुझे बार बार दबाना है उसे, तो बिल्कुल एक पैर तो घर जाके मालिश करवाना पड़ता है तो।
हाँ जी हाँ जी।
लेकिन अब तो बिल्कुल स्मूथ है यार, मज़ा आ गया।
तो हमारी किट अभी इस पूरे गाड़ी में, फोर्ड्स की ट्रैवलर गाड़ी में हमने इंस्टॉल कर चुकी है। और लोकेशन हमारा ये नैनीताल का है, उत्तराखंड का। हम सर जी पूरा अपना गाड़ी को हाईवे पे हम टेस्ट आउट करके जा रहे हैं। तो बड़ा फाइन सिस्टम है, आप जैसे देख पा रहे हो। और कोई जानकारी चाहिए रहेगी इस किट के रिगार्डिंग तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बिलो में पर पूछ सकते हो। Thank you for watching this video. Automatic clutch pedal control system.